दोस्तो आज की क्लास में हम लोग study करेंगे representation of 3D molecule into 2D molecule तो कौन से ऐसे model है जिनकी help से हम लोग study कर सकते हैं इन molecule के बारे में तो सबसे पहले हम लोग study करेंगे the flying wedge के बारे में उसके बाद हम लोग study करेंगे fissar के बारे में then हम लोग the horse and the last one is the new man projection चलिए दोस्तो देखते है flying wedge के बारे में ये model ऐसा है जो की chemistry में ज्यादा तर use होता है इसकी study करने के लिए सबसे पहले हमने एक tetrahedral molecule ले लिया जिसमें carbon कैसा है chiral है आप देख रहे हैं इसमें सारे atoms क्या है different atom और group क्या है different जुड़े हुए है A, B और C and D आप इसमें देख रहे हैं तीन तरीके के bond आप बैटा देख रहे हैं दो एक तरीके के हैं जो आपको thin देख रहे हैं और एक आपको कैसा thick दिख रहा है और एक आपको dash दिख रहा है तो इनका क्या मतलब है इसके बारे में जानते हैं जो आपके thin bond दिख रहे हैं या आपके जिनसे C और D attached है ये plane के उपर है या ठीक है plane of the paper है जो आपका A group जिससे attach है thick line या solid ways ये represent कर रहा है ये above the plane है जो आपका dashed line है वो represent कर रहा है ये आपका below the plane है इसको समझने के लिए हमने यहाँ पर एक 3D molecule बेटा ले रखाया है ये model है ball stick model इसको बोलते हैं इसमें आप ये देख सकते हैं ये flying wedge model है टेट्राइडल है इसमें आपके पस चार group हैं जो कि different group attach हैं दोस्तों अगर ये blue औवाइट को हम लोग क्या करें plane में मालने इनको एक plane में रख ले तो आप देखेंगे जो red color का है yellow ये दोनों क्या है एक आपका above the plane एक आपकी तरह है आपकी तरफ है दूसरा क्या है आप से दूर है अब जो है एक बार आपको दिख रहा ना अब देखिए एक बार फिर से ये आपका black क्या है ये carbon है इस carbon से attach चारो वैलेंस से क्या है different है काइरल है ये carbon इसमें जो आपका white और blue color का ये atom दिख रहा है ये आपका क्या है ये plane पे है और जो आपका red color है वो आपकी तरफ observer की तरफ और जो yellow color का है ये आपसे क्या दूर है तो दोस्तों अब अप जो है अपने structure में देखिए slide में आपको देखेगा जो A है ये आपकी तरफ है thick line से जो yellow है आपसे दूर है ये आपको dash line में blue color का और जो white item ये दोनों देख रहें क्या है thin line से ये thin bond से आपको represent किये गए है तो दोस्तों next आप देखते हैं the fissure इसके बारे में clear हो गया होगा clear next जो wedge का simplification and that is fissure projection कैसे इसको simplify करेंगे उससे पहले हम लोग जान लेते हैं इसको किस तरीके से design ये बनाया जाता fissure projection को दोस्तों ये आपका क्या है एक cross है आपको एक cross दिख रहा है इसको represent करने का तरीका है ये cross है और जो midpoint है जो molecule हमने ले रखा है उसके recording जो midpoint है ये carbon कैसा है chiral है क्योंकि इससे जो चारो ग्रूप है वो attach है आपके कैसे different है तो दोस्तों ये vertical line horizontal line ये क्या represent करती है तो मैं आपको बता दू यहाँ पर जो आपकी ये vertical line है ये vertical line represent करती है away from the observer कि observer से दूर है क्या C और D group ये क्या है observer से दूर है लेकिन जो horizontal line है ये represent कर रही AB जो atom है ये क्या है observer की तरफ है ठीक है अब इसको जो है flying wedge से कैसे simplify किया जाता है उसके बारे मैं मैं इस model के तो आपको समझाने की कोशिस कर रहा हूँ देखिए ये flying wedge model है, इस flying wedge में आप देख रहे हैं ये एक आपकी तरफ से ready है और ये क्या है? below the plane है और ये दोनों group क्या है आपके? ये दोनों गुरुप आपको दिख रहे हैं ये दोनों group कैसे हैं? ये plane पर है अगर आप क्या कहीजिए ये जो आपकी तरफ है और आप से दूर है इन दोनों आपको atom को पकड़िए इस तरीके से कर दीजे तो अब आप देखेंगे जो horizontal line पे group है यह आपकी तरफ है और जो vertical line पे है वो आपसे दूर है तो यही फिसर projection है पेटा आप देखें जो आपको horizontal line है यह दोनों क्या है आपकी साइट दिख रहा होगा इस model में और जो आपका white और blue clear के atom है C और D vertical line पे है और यह दोनों क्या है आपसे दूर है तीस model में है इस projection में एक बार फिरसे देखें जो vertical line है यह जो आपकी vertical line है यह आपकी क्या है observer से दूर है अवे from the observer जो horizontal line है यह क्या है towards the observer है ठीक है जो mid point है यह carbon को represent कर रहा हो यहाँ पर यह carbon कैसा है chiral है इसको समझने के लिए हमने कहके है एक simple molecule या glycelaldehyde दोस्तों जो longest chain है ठीक है carbon की सबसे पहले उसको हम लोग क्या करते हैं vertical पे लेते हैं vertical में आपने ले लिया सबसे पहले देखिए जो topmost पे आप carbon रखते हैं वो priority से रखते हैं सबसे पहले number किस की होगी CHO की तो आपने CHO को सबसे पहले वाला carbon दे दिया जो सबसे last carbon है उसको आपने कहा रखा bottom पे रखा फिर उसके बाद देखिए जो chiral carbon आपको दिख रहा ये midpoint में आपको दिख रहा होगा इस पे देखिए CHO ह लगा हुआ है तो CHO ह आप क्या करेंगे एक बार left OH एक बार right में और एक बार left में OH और एक बार right में रखेंगे तो इस तरीके से इस projection के projection के दो आपको structure में लेंगे जिनमें क्या relation एक्जाम में ये पूछा जाता आपसे ये पूछा जाता है 1 और 2 में क्या relation है क्या ये दोनो इनांसियो मर हैं क्या ये दोनो डायस्टूरियो मर हैं कि ये दोनो identical हैं या इन में से कुछ भी नहीं तो इसके बारे में हम दोस्तों हम लोग discuss करेंगे next वीडियो में next example हमने ले रखा alanine के बारे में alanine ये amino acid है इसका structure कैसे हम लोग draw करेंगे अब देखिए इसमें भी chiral carbon है तो सबसे पहले longest chain देखिए कौन सी है ये longest chain है तो longest chain आपको vertical पे रखना है रखना है ठीक है सबसे पहले आपने क्या क्या है कॉर्बॉक्सली केसिट ठीक है priority में 1 पे है इसलिए सबसे पहले किसको रखा कॉर्बॉक्सली केसिट को फिर देखिए काईरल carbon ये intersection पे है और थर्ड पे आप देखिए क्या है CS3 है ठीक है अब left side में CS से क्या attach है आपका CSC से attach है NH2 और S तो आपने एक बार क्या left side में इस रखा और right side में NH2 रख दिया clear उसके बाद आप देखिए कि इसको एक बार NH2 आप जो है left side रख दीजे और एक बार hydrogen को right side इस तरीके से दोनों group आपके क्या हुए दोनों projection आपको ये ready हो गए दोस्तों इसमें भी आपको याद रखना इन दोनों में क्या relation है enhance you में ये identical ये सारे question exam में पूछे जाते हैं दोस्तों अगर जो ये सारी चीज़े आपको समझ में आती हैं तो एक बार इसको subscribe कीज़ेगा जिसमें थोड़ा सब मुझे confidence में ले और आपके लिए मैं और दूसरी भी वीडियो बनाऊँ चलिए next हम लोग बात करते हैं fissile projection के मारे में जो important point है जो exam में पूछे जा सकते हैं तो सबसे पहले याद रखेए कि दोस्तों इसको जब आप आप ड्रा करेंगे फissile projection में जो सबसे longest chain होती है carbon chain उसको क्या करते हैं हम लोग vertical पे रखते हैं और जो top most पे जो functional group रहता है वो most highly oxidized function रहता है ठीक है इस तरीके से सबसे पहले आप क्या करेंगे जो straight chain जो longest chain होगी उसको vertical पे रखेंग जो top पे आप रूप लगाएंगे वो highly oxidized होने वाला होना चाहिए clear उसके बाद लोग देखते हैं इसमें कुछ manipulation है जो कि exam के form में आप से exam में question के form में आप से पूछे जाते हैं तो पहला आप rule देख रहे हैं कि अगर ये आपका R-lactic acid है अगर ये R-lactic acid है अगर इस projection को 180 पे आप move करें किस पे 180 पे move करें तो आप देखेंगे आपको R से R ही projection मिलता इसमें किसी भी तरीके का change नहीं होता आप जो है फिसर projection बनाईए उसको 180 पे आप क्या कर दीजिए move कर दीजिए तो आप देखेंगे R अगर आपका lactic acid है तो आपको R ही मिलेगा या कोई भी compound R है तो आपको R ही मिलेगा वो R S में convert नहीं होगा दूसरा देखेंगे ये भी important point है इसमें क्या है 2 R एनी अदर even number of interchange कहने का मतलब है आप किसी भी projection में 2 बार या 2 टाइम आप interchange कीजिए या even number of interchange करेंगे तो उसमें भी आपका जो configuration है वो change नहीं होता है आपने lactic acid लिया ले लिया आप carboxylic acid को OS से आप interchange किया कर दिया यहाँ पर देखिए फिर उसके बाद hydrogen को methyl से interchange किया कर दिया तो उसके बाद दूसरा interchange किजिए देखिए CS3 इससे हो गया अब यहाँ पर देखिए यह R-lactic acid था तो यहाँ पर भी क्या मिल गया आपको R-lactic acid कहने का मतला 180 बार rotation, 80 degree पर rotation no changes, two time interchange no changes, third one आप देखिए one और odd number interchange में आपका configuration change हो जाएगा कैसे आपने R-lactic acid ले रखा है clear आपने carboxylist acid और OH को अपने interchange किया, तो देखो यहाँ R से आपको क्या मिल गया, S-lactic acid मिल गया, clear है, तो 180 degree पर no changes, two time no changes, लेकिन one time change करने पर आपका configuration क्या होगा, change होगा, दोस्तों next भी important है, अगर आपने किस R projection का लिया है, अगर इसको 90 degree पर क्या करते हैं, rotate करते हैं, तो देखो यह S में convert हो जाता है तो कहने का मतलब 180 पर no changes, लेकिन 90 पर क्या होगा, R projection S में convert हो जाएगा, या S जो है किसमे convert हो जाएगा R में यह चीज़ आपको याद रखनी है दोस्तों यह देखे, fifth condition is not possible, कि OH को direct आप ऐससे क्या करते हैं, interchange करजे flip out of the plane, ऐसा possible नहीं होता है, ऐसा सिर्फ तभी possible होता है, जब आप bond break करें, ठीक है, यह confirmation है यहाँ पर किसी तरीके कोई reaction नहीं हो रही, तो यह देखे, आप क्या कर सकते हैं, बस इतना कर सकते हैं, एक group को आप पकड़ डीजे और दूसरों को rotate कर दीजे, इस तरीके से interchange आप कर सकते हैं, clear वह आपको officer projection, ठीक है next आपका सहार सा perspective formula, ठीक है इसमें बेटा देखेंगे, जो adjacent carbon है, दोनों diagonal जो diagonal पर क्या रहते हैं, situated रहते हैं अब देखें, यहाँ पर एक diagonal है यह दोनों adjacent carbon है, यह दोनों क्या हैं, यह diagonal से separate है, अब इस carbon पर जो ligand यह group लगे हुए हैं, और इस पर भी क्या है जो group लगे हुए है तो आप देखेंगे, left side जो bottom पर हैं, वो nearest to the observer है, किदर है, observer के पास है, लेकिन right side में जो top पर हैं, वो away from the observer, यह याद रखना है आपको ठीक है, इसमें भी आप staggered और eclipse form में देखेंगे, तो देखें यह जो hydrogen है, इससे just opposite है, 180 degree पर लगा हुआ है, तो यह आपका कौन सा होगा, staggered form होगा और इसमें आप देखेंगे, यह hydrogen जो है, just just behind है, तो यह इस तरीके से बेटा है, याद रखना तो यह आपके क्या होगी है, 0 degree पर है तो eclipse problem में होगा, 300 horse का perspective formula, clear next आपका आता है new mount projection, दोको दोस्तों इसको समझने के लिए आपको यह समझना है यह along the axis होता है यह देखिए, यह आपका axis है, माल लेता है यह line आपकी है, तो यह आपको दिख रहा है, ठीके, यह जो point है यह आपका क्या है, front पे और यह क्या है, back side में, इसी तरीके से new mount projection है, ठीके अब देखिए, यहाँ पर जो आपको point दिख रहा है, यह जो point दिख रहा है, यह front पे, front carbon, इसके just behind क्या है, आपका back carbon है, इसके लिए 3D मैंने भी बना के रखा है, यह देखिए दिख रहा है, यह new mount projection है, माल लेते हैं, ठीके, यह circle है, ठीके, अब देखिए इस circle पे, यह carbon है, यह back, तो आपको back वाला तो दिखेगा नहीं, ठीक है, तो front आपको दिख रहा है, तो दोस्तों दिखी, यह hydrogen यह hydrogen दोनों क्या है, आपके 0 degree पे है, तो यह आपका क्या होगा, देखिए इसमें दूसरा structure यह आपको eclist form देगा, और अगर इसको आप rotate कर दे, 60 degree पे, इस सारे hydrogen एथेन का है, यह red और यह आपका जो, यह blue color का यह है, यह इसलिए लगा, जिसमें आपको दिखेए, ठीक है, अगर जिसको 60 या 180 पे क्या कर दे, आप rotate कर दीजे, इस तरीके से, तो यह आपका क्या हो गया, staggered form हो गया, clear है, तो new man projection में आपको देखना है, इस तरीके से, दोस्तों, सुभा किसी ने मुझसे question किया था, उसमें क्या question था, कि अगर मा लिजे इस, इस तरीके से, front से आपको staggered देख रहा, देख रहा, लेकिन अगर आप इसको इस तरीके से rotate कर दे, ठीक है, आप बयक वाले को front पे ले आए, तो क्या यह staggered से eclipse हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है, दोनों staggered ही रहेंगे, लेकिन अगर आप इस axis को आप क्या करेंगे, rotate करेंगे, इस condition में क्या है, आपको confirmation change होगा, otherwise, आगे से देखें, आप पीछे से देखें, दोनों की condition में आपको क्या देखेंगा, वो staggered होगा, तो staggered देखेंगा, eclipse होगा, तो eclipse देखेंगा, clear है, तो next हम लोग discuss करेंगे, fissure projection को का इस तरीके से flying wedge में convert करते हैं, flying wedge को fissure में convert करते हैं,